बता दें, कल हरियाणा दौरे पर रहेंगे केंद्रीय गृह मंत्री Amit shah. ये बड़ी खबर। और करनाल में हरियाणा पुलिस के एक कार्यक्रम में शिरकत करेंगे। सहकारिता मंत्री भी हैं Amit shah, तो सहकारिता विभाग का भी एक कार्यक्रम जिसमें शामिल होंगे Amit shah. और इसके अलावा पार्टी से संबंधित भी दो बैठकें लेंगे। करनाल लोकसभा क्षेत्र और सोनीपत लोकसभा क्षेत्र के कार्यकर्ताओं को भी संबोधित करेंगे केंद्रीय गृह मंत्री Amit shah. और इस मौके पर उनके साथ मुख्यमंत्री मनोहर लाल, प्रदेश अध्यक्ष ओपी धनखड़ समेत कई सांसद और वरिष्ठ नेता भी मौजूद रहने वाले हैं। सांसद, विधायक और वरिष्ठ नेता भी क्षेत्र के मौजूद रहेंगे। ये बड़ी खबर आपको बता रहे हैं, कल हरियाणा दौरे पर केंद्रीय गृह मंत्री Amit shah और उनके साथ मुख्यमंत्री मनोहर लाल, प्रदेश अध्यक्ष ओपी धनखड़ भी मौजूद रहेंगे।
चौदह फरवरी को Amit shah जी का दौरा हो रहा है। दो लोकसभाओं का दौरा उनका होगा। पहले उनका एक सरकारी कार्यक्रम है करनाल में, मधुबन में पुलिस विभाग का। उसके बाद वो करनाल लोकसभा की कार्यकर्ताओं की एक बैठक करनाल में संबोधित करेंगे। उसके बाद उनका एक सहकारिता का कार्यक्रम है। बाद में शाम के समय दोपहर बाद वो यहाँ सोनीपत के कार्यकर्ताओं की एक बैठक को एड्रेस करेंगे लोकसभा के।
समय के बाद मोदी जी हमारा।
और इसी खबर पर हमारे विशेष संवाददाता सुशील सिंह हमारे साथ जुड़ गए अधिक जानकारी के साथ। सुशील, क्या कुछ ज्यादा जानकारी इस मामले में? कल केंद्रीय गृह मंत्री Amit shah एक बार फिर से हरियाणा के दौरे पर आने वाले हैं। इससे पहले सोनीपत के गोहाना में आने वाले थे, पार्टी का कार्यक्रम था, लेकिन बारिश की वजह से, मौसम खराब होने की वजह से नहीं आ पाए। लेकिन कल हरियाणा पहुंच रहे हैं एक बार फिर से केंद्रीय गृह मंत्री Amit shah.
आप बिल्कुल 14 फरवरी है और केंद्रीय गृह मंत्री Amit shah का दो दौरा है, दो कार्यक्रम है इस दौरे के दौरान। और पहला जो कार्यक्रम है उसमें हरियाणा पुलिस को अपना फ्लैग मिल रहा है। करीब सत्तावन साल बाद हरियाणा पुलिस का अपना झंडा होगा, सुनहरे कलर का यह झंडा है, बीच में हरियाणा पुलिस लिखा होगा और ये ऐसे डिजाइन किया गया है कि वर्दी पर भी अब हरियाणा पुलिस के जवान पुलिसकर्मी लगा सकते हैं। तो ये पहला कार्यक्रम है जिसमें Amit shah हरियाणा के डीजीपी पीके अग्रवाल को सौंपेंगे, वो झंडा सौंपेंगे। उस दौरान गृह मंत्री अनिल विज भी मौजूद रहेंगे, मुख्यमंत्री रहेंगे और तमाम लोग रहेंगे। और उसके बाद दूसरा जो कार्यक्रम है वो कार्यक्रम सोनीपत और करनाल लोकसभा के सभी कार्यकर्ताओं की एक बैठक है, लो, लोगों की बैठक है, एक भीड़ है, जनसभा है और उसको संबोधित करेंगे। और देखिए हितेंद्र, इस पूरी जनसभा को उस रूप में देखा जा रहा है कि जब जीटी रोड पे राहुल गांधी ने जब दूसरी यात्रा शुरू की थी तो दूसरी यात्रा के दूसरे चरण की यात्रा के दौरान जीटी रोड पर ज्यादा से ज्यादा भीड़ दिखी थी और कहीं ना कहीं कांग्रेस ने इसे भुनाने की कोशिश की और यह कहा जा रहा था कि राहुल गांधी की भारत जोड़ो यात्रा का सीधा असर इन इलाकों में पड़ता है। पानीपत में उन्होंने रैली भी की थी और तमाम उस डैमेज को कंट्रोल करने के लिए Amit shah का दौरा हुआ। हालांकि गोहाना में वो पहुंच नहीं पाए थे मौसम खराब की वजह से, लेकिन 14 फरवरी यानी कल वो आ रहे हैं और माना जा रहा है कि कहीं ना कहीं उस राहुल गांधी की भारत जोड़ो यात्रा से जो डैमेज हुआ है उसको वो कंट्रोल करेंगे और अपने तमाम कार्यकर्ताओं को, तमाम लोगों को संबोधित करेंगे। साथ ही भारतीय जनता पार्टी के संगठन और सरकार के तमाम पदाधिकारी मौजूद रहेंगे, मंत्री मौजूद रहेंगे, उनको एक गुड़ भी देंगे कि किस तरह से उस गुड के तहत आगे जो आगामी चुनाव है, लोकसभा का चुनाव है, उसमें किस तरह से काम करें। साथ ही देखिए हितेंद्र, चुनौती हरियाणा पर इसलिए भी है कि 2019 में लोकसभा की 10 सीटों पर बीजेपी ने जीत दर्ज की थी, तो क्या 2024 में कैसी इस जीत को दोहराई जाए, 10 की 10 सीट कैसे भारतीय जनता पार्टी के पाले में आए, इसको लेकर यह रणनीति तैयार की जा रही है। और यही वजह है कि प्रत्येक लोकसभा में एक बड़ी रैली का आयोजन किया जा रहा है, केंद्र सरकार की तमाम योजनाओं को जन जन तक पहुंचाया जा रहा है और लोगों से फीडबैक भी लिया जा रहा है। जी
बिल्कुल सुशील, क्योंकि कल दो मुख्य कार्यक्रम है और ये मुख्य रूप से सरकारी दौरा है केंद्रीय गृह मंत्री Amit shah का। हरियाणा पुलिस का एक कार्यक्रम, उसमें राष्ट्रपति फ्लैग जो है वो हरियाणा पुलिस को सौंपा जाएगा। एक सहकारिता विभाग का भी कार्यक्रम है, उसमें भी शामिल होंगे। लेकिन इसके अलावा क्योंकि केंद्रीय गृह मंत्री Amit shah बीजेपी के वरिष्ठ नेता है, तो बीजेपी का जो दौरा, उनका जो दौरा गोहाना वाला रद्द हुआ है, उस की भी जो कसर है वो मिटाने के लिए यहाँ पर कोशिश की जाएगी। सोनीपत के और करनाल के लोकसभा क्षेत्र के कार्यकर्ताओं को संबोधित करेंगे। इस दौरान और भी तमाम बड़े नेता वहां पर मौजूद रहने वाले हैं, तो उसको लेकर के क्या कुछ जानकारी, कितना अहम ये जो दौरा है वो माना जा रहा है, क्योंकि अगर देखा जाए अभी हाल फिलहाल में हिमाचल में चुनाव हुए, हिमाचल की हार का असर भी देखने को मिल रहा है और एंटी इनकम्बेंसी हरियाणा में भी सरकार के खिलाफ कहीं ना कहीं बढ़ती हुई नजर आ रही।
आ, बिल्कुल हितेंद्र, आप सही कह रहे हैं। हिमाचल चुनाव में जिस तरह से हार भारतीय जनता पार्टी की हुई है और हरियाणा की सीमा हिमाचल से लग रही है, तो हरियाणा के चुनाव में कितना असर पड़ेगा, इस चुनाव पर कितना असर होगा और क्या-क्या वैसे मुद्दे हैं। चूंकि ओपीएस जिसे कहते हैं ओल्ड पेंशन स्कीम, इसका मुद्दा काफी गरमाया हुआ था हिमाचल चुनाव के दौरान और माना जा रहा है कि हरियाणा में भी जो विपक्ष है वो इस मुद्दे को उछाल रहा है कंटिन्यू और एक बड़ा मुद्दा बन सकता है। इसको कैसे टैकल किया जाए और किस तरह की रणनीति होगी, ये तमाम चीजें इस रैली के तहत केंद्रीय गृह मंत्री जरूर हरियाणा बीजेपी को देंगे। साथ ही देखिए, जो गोहाना में रैली होनी थी कैंसिल हुई, अर्थात Amit shah नहीं पहुंचे, और लेकिन उन्होंने वादा किया था कि बहुत जल्द आएंगे और यहाँ की कार्यकर्ताओं से, लोगों से वो मुलाकात करेंगे। तो इस रैली में उनको भी बुलाया गया है।
हाँ,
गोहाना समेत जो सोनीपत लोकसभा क्षेत्र के तमाम जो लोग हैं उनको भी बुलाया गया है। और इस जनसभा, इस रैली के माध्यम से एक संदेश तो यह होगा कि किस तरह से 2024 के लिए बीजेपी तैयार हो। साथ ही कार्यकर्ताओं की, लोगों की दिल में Amit shah को लेकर एक अलग ही छाप और छवि बनी हुई थी। लोग मिलने के लिए व्याकुल थे। मैं था वहां पे गोहाना में और मैंने देखा कि जब Amit shah की रैली रद्द हुई, अर्थात उनका आना कैंसिल हुआ, तो उसके बाद लोगों में काफी रोष और मायूसी छाई थी। तमाम ऐसे लोग आए थे, गांवों से लोग उठकर आए थे जो देखने के लिए आतुर थे। और भारतीय जनता पार्टी ने भी जो व्यवस्थाएं की थी वो नाकाफी थी, तो उससे सीख लेते हुए बीजेपी भी पूर्ण रूप से इसमें लगी हुई है। और इस रैली को कैसे सफल बनाया जाए और कैसे भारत जोड़ो यात्रा में जो डैमेज हुआ है पार्टी को या ग्राफ बढ़ा है राहुल गांधी का या कांग्रेस का, उसको डैमेज कर कैसे भारतीय जनता पार्टी अपनी दबदबा कायम करे, कैसे 2024 में पुनः 10 की 10 सीट जीत सके, ये तमाम चर्चा का विषय है। और तमाम रणनीति पर, रणनीति के तहत इस रैली का, जनसभा का, इस दौरे का आयोजन किया जा रहा है। जी।
चलिए सुशील, बहुत शुक्रिया तमाम जानकारी देने के लिए। तो ये देखने वाली बात होगी क्योंकि मुख्य रूप से सरकारी कार्यक्रम, हरियाणा पुलिस का जो कार्यक्रम है वो रहने वाला है। हरियाणा पुलिस को सरकारी फ्लैग, राष्ट्रपति फ्लैग जो है वो सौंपा जाएगा केंद्रीय गृह मंत्री Amit shah की तरफ से। और इसके बाद बीजेपी के कार्यकर्ताओं के साथ भी दो लोकसभा क्षेत्र के कार्यकर्ताओं को कवर करेंगे Amit shah। करनाल और सोनीपत के लोकसभा क्षेत्र के जो बीजेपी के कार्यकर्ता उनको संबोधित भी करेंगे। कई मायनों में महन, कई मायनों में अहम है।